सरकार का नया नियम, दिन में बिजली सस्ता, रात में होगा महगा दिन में किया बिजली का इस्तमाल तो आएगा कम बिल, रात को होगा ठीक इसके उल्टा अब रात को किया अधिक बिजली का इस्तमाल तो देना होगा अधिक बिल केंद सरकार बिजली बिल को लेकर नया नियम लाई है जिस नियम के तहट दिन में बिजली इस्तमाल करना सस्ता होगा तो वहीं रात के समय अधिक बिजली का इस्तमाल जेव ढीली कर देगा ऐसा है कि बिजली के इस्तमाल पर दिन और रात के समय के बीच अंतर 20% तक बिजली की खपत पर कम या अधिक बिल चुकाना होगा इससे फायदा क्या है ये सरकार ने गिनाया है ये नियम अब जल्द सुरू होने वाले हैं तो आज ही आप जान लीजे कि किस वक्त कितना बिजली इस्तमाल करें जिससे जेब पर कम असर पड़े अभी तक क्या होता आया है यही ना कि किसी भी वक्त बिजली का पनियोग करें बिजली बिल समान आता था ऐसे में आम तोर पर घरों में बिजली उपकरण का इस्तेमाल अधिकतम रात में होता था जैसे पंका, कूलर, AC का चलना या कई घरों में वासिंग मसीन का इस्तेमाल रात में होता था पर अब ऐसा करने पर आपको अधिक बिल चुकाना होगा लेकिन अगर कामकाजी है या फिर अपना दफ्तर है तो आपके फायदे रह सकते हैं क्योंकि यहां बिजली उपकरण का अधिक इस्तमाल दिन के समय में होता है ऐसे में आपकी दिल्चस्पी बिजली बिल के नियम पर बढ़ जाएगी बता दें कि सरकार बिजली दर तैं करने के लिए दिन के समय मोड का नियम लागू करने वाली है ऐसा होने पर देश भर के उपभुगता घंटो यानी दिन के समय बिजली खपत का प्रबंद कर अपने बिल में 20% तक बचत कर सकेंगी नियम के तहट दिन के विबिन समय के लिए बिजली की अलग अलग दरे लागू होंगी इसकी जानकारी देते हुए बिजली मंत्राले ने कहा कि नई वेवस्ता लागू करने के साथ सरकार ने बिजली उभगता आधिकार नियम 2020 में संसोधन कर मौझूदा बिजली सुल्क पढ़ारी में दो बदलाव किये हैं पहला दिन के समय टी ओडी की सुरुवात दूसरा स्मार्ट मीटर प्रधानों को युक्त संगत बनाने से जुड़ा है सरकार ने ये भी कहा है कि नई वेवस्ता के तहट सौर गंटो जो की राज्य बिजली नियामक आयोग की ओर से आठ गंटे होते हैं उस दौरान बिजली की समान दर से 10 से 20 फीजदी कम होगी यानि दिन की समय भीजली का सही ढंक से इस्तेमाल कर पाने से आप 20 फीजदी तक कम भीजली बिल दिया जा सकता है आपकी दौरा वही रात को भीजली का अधिक इस्तेमाल 20 फीजदी तक अधिक बिल लेगा एक अपरेल 2024 से 10 किलो वाट या उससे ज़ादा मांग करने वाले वाड़ी जयम और योगी को भुकता के लिए लागू हो जाएगी किसी को छोड़कर अन्य सभी उबुकताओं के लिए नियम एक अपरेल 2025 से लागू होने वाला है इसके लागू होने से उबुकता कपड़े धोने खाना पकाने विजली खपत वाले अन्य सकारियों से परहेज कर सकेंगे नैनियम को लेकर विजली यहों नवीनी करण उर्जा मंतरी आरकेसी ने कहा कि टीयोडी विवस्ता से उबुकताओं और विजली प्रद्दाताओं को हर हाल में ही फायदा होगा आपको क्या लगता है कि विजली की खपत का यह नया नियम आम उबुकताओं के लिए कितना फायदामेंद है है या भी या नहीं हमें कॉमेंट बाक्स में जरूर बताएं